कि नमस्कार दोस्तों निफ्टिवा चैनल पे आप सब का स्वागत है तो फ्रेंड्स सबसे पहले कॉंग्रेचुलेशन्स जैसी हमारी स्ट्रेटजी थी बिल्कुल वैसे हुआ मैंने जैसे बताए था कि 17350 के नीचे अगर निफ्टी जाए तो वहां से हमने पुट लेनी है स्टॉप लोग सत्रा तीन सो सत्र का रखना है और वहीं हुआ हमें लगवग चार सो साड़े चार सो पॉइंट का प्रॉफिट हुआ और आप यह भी जानते कि पुट एक धमाक के दार त्रिक्के से बढ़ती है जब बढ़ने पर आए तो वह चार सो नहीं बलकि यहां पर बिलकुल बाय नहीं करना अभी यहां से और गिरेगी और फिर मैंने टेलिग्राम पर वो भी बता दिया था कि इस वन सेवन जिरो फोर जिरो तक अब निफ्टी जाएगी तो वहीं हुआ फाइनली निफ्टी वही पर गई तो इस तरह से हमें भारी भरकम और उसके साथ साथ जो बैंक निफ्टी थी बैंक निफ्टी देखिए मैंने अभी स्टडी नहीं की थी इसलिए मैंने उसके बारे में फिर नहीं बताया उसके बारे में मैं माफी चाहूंगा उसके लिए ति बैंक निफ्टी क्योंकि नीचे के लेवल मैंने अभी सही तरी प्री टेलिग्रम चैनल को जिरू क्लिक करें क्योंकि वहाँ पर हम चलती मार्किट में भी आपको नौलेज दे देते हैं कि अब ऐसे नहीं ऐसे करना चाहिए और सबसे बेले तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन का बटन दबाईए और नीचे जो डीमेंट करन खोलिए ताकि आपकी अच्छी ट्रेडिंग हो सके तो अब हम आगे बढ़ते हैं कल हमने तीन स्टोक दिये थे वो था IGL IGL को हमने बाई किया 494 पे हलांकि 488 से बाई किया और ये किया गया 508 तक तो इस तरह से हमें लगभग इसमें जो प्रॉफिट हुआ है मैं थोड 489 पे बाई किया और ये इसने हाई लगाया 500 तो इसमें से हमें लगभग 11-12 पॉइंट का प्रॉफिट हुआ दूसरा जो स्टॉक था जील जील को भी हमने 335 पर बाई किया पहले तो स्टॉप लॉसीट हो गया 5 पॉइंट का उसके बाद फिर से हमने बाई किया और फिर हम 8 पॉइंट का प्रॉफिट हुआ अगर इस किसी ने दुबारा लिया है तो उसके बास 364 पर ये क्लोज हुआ हलागे इसमें स्टॉप लॉसीट नहीं हुआ अगर किसी के पास अभी भी है तो वह होल्ड कर सकता है क्योंकि चंबर फटिलाइजर फाइनली एक अच्छी मोमे अब देखिए आप सब को बता है कि मार्किट किस वजह से करी वह ज्यादा मुझे बताने की जुरूरत नहीं है हम बात करते आगे कि देखिए क्रोना वाइरिस जो नया वेरियेट आया है बी डोट वन डोट वन डोट फाइव तू नाइन यह मिला है साउथ अफरिका में अ यह खतना वाइरिस है इसमें 32 नए मुटेट पाए गए हैं जिनकर जो वैक्सीन लगी है हम लोगों को उसका शायद उस पर कोई असर ना हो यह सुनते ही सारी वर्ल्ड मार्किट टूट गई और यह चीज मैंने आपको पहली पिछली वीडियो में काभी बताया था कि अगर जो वैक्सीट फेपल है गर किसी तरह का उनको खत्रा हुआ तभी मार्के टूटे गी तो यहीं हुआ जो हम वैक्सीनेटिट पर बेपल है उन पर खत्रा अया सा यह तभी मार्किट बीत तरह से टूटे और यह तब तक टूटती रहेगी जब कोई अच्छी नियूज आ ना तो इस त्रह कोई खबर यह बैने एक्झेमपल दिए तो इस तरह कोई नए वेरियंट को कंट्रोल कर सके तब यह मार्केट फिर से रिकवर हो जाएगी और अब आपने इस चीज का ध्यां रखना है क्योंकि कभी-कभी चलती मार्केट में इस तरह की न्यूस आ और आप सब को पता है जब न्यूज आती है तो टेक्निकल लेवल सारे फेल होते हैं फिर वन साइड़ी मार्किट चलती है अच्छा एक बात मैं और आपकी नॉलेज के लिए बता दूं कि दो पसंजर साथ प्रिक्ता से बेंगलूरू में आये थे उनमें भी डेल्टा वेरिय पाया गया है वो हम सर्च अब्सक्राइब नेया नाम हो रहा है तो इस चीज में आपने नजर रखनी है कि अगर वहां से कोई कोई खबर आई बेंगलूरू से कि नहीं ये डेल्टा नी ओमीक्रोन था तो फिर मार्किट हमारी और भी गिर सकती है तो इन चीजों का आपने थ्यान रखने है थोड़ा सा तो अब हम आगे बढ़ते हैं कि अब हमें करना गया है कल के लिए मतलब मंडे के लिए अब देखिए बैंक 50 को हम डेली चार्ट पर रखते हैं उससे पहले हाँ जो कल के लिए तीन स्टोक है वो बता दे सबसे पहले आपने जो कल के लिए हम लेकर आए हैं वो है जिंदल स्टील देखिए जिंदल स्टील ने क्या किया ये है 200 डैमा इसका 390 प है बहुत भारी और 200 डैमा के नीचे बना हुआ है और पहले क्यों नहीं दिया था क्योंकि यहां पर यह लगातार बुलिश केंडल बना रहा था यह देखिए यह एक तरह से इन्वर्टिर हैमर इसने कल बनाया यह यह वह लगा कह रहा हूं रेट केंडल वह यह तो इस रही है 366 का स्टॉक लो सकना है और नीचे जो टार्गेट रहेंगे वो रहेंगे 347 330 तक के टार्गेट हमें मिल सकते हैं दूसरा जो स्टॉक है वो है भारत फोज भारत फोज ने भी 200 डैमा तोड़ा है यह याद रखिए 200 डैमा मैं क्यों पता रहा हूं कि जब भी कोई यह ची को छोड़ कर तो अब यह भी प्रानेरी में जा रहा है भारत फोज भी 705 तक कोई भी उचाल आए तो सेल कीजिए 712 यह क्या है यह है 200 डैमा तो इसका स्टॉप लॉस टार्गेट 691 682 66666666 तक के टार्गेट हमें मिल सकते हैं तीसरा जो स्टॉक है वो है कैडला हारत क्या देखी फार्मा स्टॉप में काफी अच्छी रिकवरी आई है क्योंकि अगर इस म्यूटिन का असर बड़ा इस वेरियन का तो फार्मा की जुरूरत हम सबको ज्यादा पड़ेगी और इसलिए फार्मा स्टॉप में काफी गेन आया है और केला फार्मा स्टॉप ही था जो ब 59, 496, 510 और 521 तक के मिल सकते हैं यह 521 क्या है यह 50 डेमा तो 50 डेमा तक यह उच्छाल दे सकता है हमें कैरला हेल्थ केर अब हाते हैं बैंक निफ्टी बर बैंक निफ्टी के डेली चार्ट में देखिए इसने काफी बड़ा ब्रेकडाउन दिया है तो यह जो ब्रेकडाउन ह अब आपने का करना है 36 100 तक कोई भी उच्छाल आए तो आपने पुट बाई करनी है 36 100 की स्टॉप लोज 36 300 का रखना है 200 क्वेंट का और टार्गट जो हमारा रहेगा फाइंडल वो रहेगा 357 00 357 00 क्या है इसका 200 डेमा और अगर इसने गलती से 200 डेमा भी तोड़ दिया त 35600 तूटे तब आपने 35600 की पुट बाई करनी है वो भी स्टॉप लोज फिल यह 200 अमाई रहेगा 3500 का और फिर आपको नीचे के टार्गट 3500, 3530, 35168, 35071 और 34924 से लेकर नीचे तक हमें 34300 तक के टार्गट हमें मिल सकते हैं अब डेपेंड करता है कि न्यूज कैसे कोई आगी या कोई और फैल गया थोड़ा बहुत तो यह 3500 भी टूटी जाएगा 3500 तब ही बचेगा अगर कोई बुरी न्यूस ना है और जहां तक कॉल का स्वाल है तो अभी कॉल आप कोई भी बाई ना करना बैंक निफ्टी में बैंक निफ्टी में कॉल लेने से आपने कोई भी बचना है मैं कोई भी कॉल रिकमेंट नहीं करता अगर कोई रिकमेंट करूंगा तो आपको सिर्फ एक ही कॉल बैस्ट रहेगी वो भी रहेगी जो आपका हंडर्ड एम है वो क्रोस हो जाए और उसके उपर भी यह निकल जाए और 37510 के उपर निकल जाए तब चाक बढ़ चुका है ऑफी है मतलब मार्किट के और गिरने के चांस बढ़े रहेंगे जब तक बी हाई ओ और स्वार इन्वेस्टर का डाटा देखेंगी तो यह अट हमें बता रहा है कि मार्किट और गिरने के चांस है क्योंकि इंदेक्स उन्हों बारीमात्रा में आइछ यह कोई साथे तीन बज़े के आसपाज इंडेक्स से कवर नहीं किया और श्ट कर दिया माइनस त्री थी थाउजन टू हंडर सेंटी क्रोर का इंडेक्स उन्होंने बेज दिया है मतलब वह बुरी तरह बेरिश है और अगर कहीं बुलिश है तो वह स्टॉक फ्यूचर में यह पुराई नहीं है इसमें मार्केट और गिरने के चांस रहेंगे और अगर देखें ऑप्शन चेन अब इतनी इंपॉर्टेट रही रहेगी क्यों नहीं रहेगी मैं आपको बताता हूं इस टाइम जो वीडियो रिकॉर्ड हो रही है तो सिंगापून निफ्टी 16890 पर अब बताता हूं कि आपने निफ्टी में क्या करना है देखिए निफ्टी जो है वह हंडर्ड एमा तोर चुकी है तो हंडर्ड एमा टूटने के बाद अब बेट होगी 200 एमा की 200 एमा एज 16083 पर वो जो की काफी दूर है अभी नेर टम जो टार्गट बनता है वो कैसे बनता है वो भी मैं आपको बताता हूं यह देखिए यह हैड और शॉल्डर पैट्रन यह हमें क्या दिखा रहा है कि अगर हम यहां से एक ट्रेंड लेंड क खीचे तो यह ट्रेंड कहां जागा रुकती है वो रुकती है 16760 पर 16760 बन तो 16760 हमारा पहला टार्गट रहना चाहिए निफ्टी में पुट में प्रॉफिट बुक करने का जिन्होंने पुट होल्ड की है तो वो यह स्टेप वाइज अपना प्रॉफिट बुक करते रह पहला जो टार्गट रहेगा वो रहेगा 16915 फिर रहेगा 16760 अगर टूटा तो फिर हमें 200 एमा मिलेगा वो मिलेगा 16083 पर और आपको याद होगा कि 15916 जो मैंने कहा था एक बार आसे कई मेने बिले कि जब यह गेट कुले तो मार्विट बहुत उपर जाएगी रोश्ण तो जादा से जादा यह 15916 तक ही गिरेगी उसके लीचे कोई चांस नहीं है कि यह ज्यादा मार्विट तूट चैएं यह मैंने वैसे लॉड़ टर्म में बताया है यह एक दिन में न मान लेना कि जादा से जाधा 15916 अचनम नहीं तक ही मार्विट गिया सकती है जैसे पहल वरी टेक्निकल टर्म्स की वज़ा से आती हैं तो यह याद रखना कि टेक्निकल टर्म्स से आपने ट्रैप नहीं होना तो तभी मैंने बताया है 16760 16760 के बाद अगर यह 16760 भी टूटा तो हमें मिलेगा 16600, 1500, 1300 16252 और 16083 तक ज्यादा से ज्यादा 16083 क्या है वो है 200 तो आपने step wise profit book करने हैं और near term जो पिछले लेवल है उनको आपने stop loss मनाते चलने हैं जैसे 16915 टूटे तो फिर आपने 16900 की put by का near stop loss रहेगा आपका 16986 तो इन चीज़ होगा आपने द्यार रखना है कि परान पिछला जो लेवल होगा उसे stop loss पना देना है कि अगले लेवल के लिए आपने put by करते चले हैं और call का कोई कहीं स्वाल ने उड़ता call तो देखिए तभी बनेगी अगर mark की reverse होकर वापस 16, 17370 के ऊपर चल अगर वीडियो को शेर कें थेंक यू धन्नी माँ